Hello students, we are going to continue relations and functions chapter. आज हम One-One Function कैसे प्रूव करना है ये सीखेंगे। सबसे पहले One-One Function की डेफिनेशन देखिए। A function f from x to y is said to be one one if and only if distinct elements of x have distinct images in y. सबसे पहले इतनी बात समझते हैं कि लेट्स सपोज हमारे पास एक सेट है x और एक सेट है y। मान लीजिए हमारे पास यहाँ पर कोई तीन एलिमेंट्स हैं, तीन ही मान लीजिए यहाँ पर हैं। अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन क्या है कि अगर x के हर एलिमेंट के लिए, जैसे यहाँ पर एक दो तीन एलिमेंट्स हैं, इन तीनों के लिए जो इमेजेस हैं y में वो अलग-अलग हों, यानी एक एक के साथ ही रिलेटेड हो, ये One-One सिचुएशन होती है। ये इस तरह से भी हो सकता था, कंफ्यूज नहीं होना। जैसे मैंने तीन पॉइंट यहाँ लिए, तीन यहाँ लिए, जरूरी नहीं कि पहला पहले के साथ, इसका यहाँ रिलेशन हो सकता था, इसका यहाँ पर और इसका यहाँ पर, स्टिल इट इज One-One. ऐसा भी हो सकता था कि यहाँ पे चार पॉइंट्स हों, यानी कि चार वैल्यूज हों, कोई बात नहीं, एक के लिए एक तो अलग-अलग है ना, स्टिल इट इज One-One, तो ये One-One होता है। अब क्वेश्चंस आ जाएं तो उसमें इसको प्रूफ कैसे करना है, आगे इसी स्टेटमेंट को पढ़िए, अच्छे से क्लियर होगा। That is if and only if x one is not equal to x two, that means f of x one is not is equal to f of x two, और f of x one is equal to f of x two, that means x one is equal to x two. यानी कि ऊपर वाली चीज़ One-One प्रूव करने के लिए ये नीचे वाली कंडीशंस दोनों में से कोई एक प्रूव कर दें तो भी हम One-One बोल सकते हैं। मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूं आपको बताने के लिए कैसे ऊपर वाली कंडीशन को यूज करते हैं। जैसे हमें मान लीजिए कोई फंक्शन है हमारे पास f x is equal to two x, let's suppose ये फंक्शन है, हमें प्रूव करना है क्या कि ये फंक्शन One-One है, और साथ में ये जरूर है कि ये फंक्शन हमें आर टू आर दे रखा है। आर टू आर मतलब रियल टू रियल, यानी कि ऐसे जो हमने दो सेट्स बनाए थे ना, तो लेफ्ट साइड में भी रियल वैल्यूज हैं, राइट साइड में भी रियल वैल्यूज हैं। अब इसे प्रूव करना है ऊपर वाली कंडीशन के हिसाब से। कैसे प्रूव करते हैं ध्यान से देखिए।
प्रूव करने के लिए हम करेंगे let x one and x two belongs to R. देखो अब x वाली वैल्यूज हम लेफ्ट सेट में लेते हैं ना, हैं तो सारी रियल वैल्यूज, तो जो x1 और x2 लेना है वो रियल्स में से ही लेना है, इसलिए let x1 x2 belongs to reals. मैं यहाँ से प्रूव कर रहा हूँ। हम क्या करते हैं, f of x one is equal to f of x two मान लेते हैं कि अगर f of x one is equal to f of x two है तो जो गिवन फंक्शन है वहाँ से हमें प्रूव करना है कि देखते हैं क्या एक्स वन एक्स टू के इक्वल आएगा। जैसे अब एफ एक्स वन की वैल्यू क्या होगी गिवन फंक्शन के हिसाब से, टू टाइम्स एक्स वन होगी। एफ ऑफ एक्स टू क्या आएगी, टू टाइम्स एक्स टू आएगी। अब देखो टू से टू खत्म हो जाएगा ना, तो बनेगा क्या, x one is equal to x two. अब देखो एफ एक्स वन और एफ एक्स टू यहाँ से शुरू किया था, x one equal to x two पे पहुँच रहे हैं, ये कंडीशन बन रही है हमारे पास। इसका मतलब this implies given function is one one. बहुत आसान है, सिर्फ इतनी सी चीज़ हमने प्रूव करनी है, वन वन प्रूव हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट इसी तरह की एक और एग्जांपल लेते हैं। ये क्वेश्चन देखिए अब, prove that function f N to N, मतलब एन मीन्स नेचुरल नंबर्स, यानी कि लेफ्ट साइड में भी नेचुरल नंबर है, राइट साइड में भी नेचुरल नंबर है, defined by f x equals x square plus x plus one is one one. ये हमें प्रूव करना है जी। अब इसे कैसे हम करेंगे प्रूव, अभी अभी सीखा हमने। Let x one x two belongs to natural number, ये जो लेफ्ट साइड है ना तो नेचुरल नंबर को बिलोंग करते हैं। शुरुआत कैसे करेंगे, f of x one equal to f of x two लेके शुरुआत करेंगे और प्रूव करके देखते हैं कि x one equal to x two आएगा या नहीं। एफ एक्स वन की वैल्यू देखो यहीं से निकलेगी हमारे पास, x one square plus x one plus one, इधर x two square plus x two plus one. ठीक है जी, ये देखिए ये वन से तो वन ख़त्म, अब ये एक्स वन स्क्वायर है, ये राइट साइड में जो एक्स टू स्क्वायर है ना, लेफ्ट साइड में लाएंगे तो माइनस का हो जाएगा। फिर ऊपर वाला एक्स वन, ये वाला एक्स टू भी लेफ्ट में लेके आएंगे, इक्वल टू ज़ीरो। आगे क्या करेंगे, a square minus b square formula, a minus b, a plus b, फिर x one minus x two है, keep it as it is, इसे भी ब्रैकेट में लिख देते हैं। इस टर्म और इस टर्म में से क्या कॉमन आ रहा है, x one minus x two common आ रहा है जी। ये हमने बाहर कॉमन लिख लिया तो ये क्या बचा, x one plus x two. ये पूरी की पूरी टर्म बाहर आ चुकी है तो इसकी जगह पर वन। अब देखो दो ब्रैकेट्स की प्रोडक्ट जीरो हो गई। अब दो चीज़ों की प्रोडक्ट जीरो कब होती है, या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा, राइट। तो मैं यहाँ से ले रहा हूँ जी x one minus x two is equal to zero. ये जीरो है ही नहीं, कारण देखिए जी x one plus x two plus one जो है ना वो जीरो के इक्वल है ही नहीं। क्यों जीरो नहीं है? For x one x two belongs to natural number, क्योंकि जी एक्स वन एक्स टू दोनों नेचुरल नंबर हैं। नेचुरल नंबर मतलब वन टू थ्री फोर इसमें से कुछ होगा तो फिर इनकी एडिशन जीरो तो आ ही नहीं सकती, तो फिर यही जीरो हो सकता है, इसलिए हमने x one minus x two को जीरो ले लिया। इसका मतलब x one is equal to x two. जब x one is equal to x two आ गया तो therefore given function is one one. तो इस तरह से बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं। एक क्वेश्चन और करते हैं। ये क्वेश्चन देखिए अब, let a function f R to R, R means reals. शुरुआत कैसे करेंगे, let x one x two belongs to reals और f of x one f of x two दोनों को इक्वल लेंगे। एफ एक्स वन की वैल्यू क्या बनेगी जी, three minus four time x one, इधर three minus four times x two, three से थ्री कट गया, we are left with minus four x one equals minus four x two. दोनों तरफ माइनस फोर से डिवाइड कर दीजिए, dividing by minus four, क्या बनेगा जी, x one equal to x two आ जाएगा। और अगर x one equal to x two आ जाएगा तो हम लिख सकते हैं therefore given function is one one, right. तो आज हमने वन वन कंसेप्ट क्लियर किया, क्वेश्चंस में कैसे प्रूव करना है फंक्शन वन वन है या नहीं। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम कंटिन्यू करेंगे। Thank you so much.